Real and apparent depth मतलब क्या हुआ? रियल का मतलब तो लग रहा है कि कुछ वास्तविक गहराई है, और एपेरेंट मतलब आभासी। Once upon a time there was a class six, you are in the class six. वहाँ पर बताया जाता था कि अगर हम पेंसिल को पानी में ऐसे करें तो पेंसिल की जो निप टॉप होती है, टिप, वो थोड़ा सा झुकी हुई नजर आती है। ऐसा पढ़ाया गया कभी? बोले पढ़ाया गया होगा। Once upon a time, that time also I was not, I, I, that time I was also careless. Today I am careless, that time I was careless. <laughs> हम लेसे रहे हमेशा। खैर वो एक अलग ही बात है। तो वहाँ आपको पढ़ाया गया है ना, वो क्यों होता है ज़रा समझिएगा। देखा गया कि अगर किसी बर्तन में पानी भरा हुआ है तो पानी कितना गहरा है वो बर्तन की बॉटम को देख के आप आइडिया लगा ले जाते हैं। बोले <laughs> स्केल से ऐसे नाप लेंगे, अब वो एक अलग बात है। लेकिन आपको कुछ बॉटम जो उसकी थोड़ा ऊपर ऊपर नज़र आती है, थोड़ा सा ऊपर से लग रही है, यानी गहराई उसकी आपको क्या होती है, कुछ कम ऐसा महसूस होती है, यानी उसकी वो apparent depth है। क्यों होती है? Due to the refraction. वो तो बात की बात है, पहले डेफिनेशन लिखिएगा। An object place in a denser medium, मिला, when object place in a denser medium, जब कोई प्रकाश किसी सघन माध्यम, नहीं दूसरा है क्या, दो माध्यमों के बीच, एक minute. When object is placed in a denser medium, when seen from the rarer medium, when seen from the rarer medium, यही है, हम्म, when seen from the rarer medium, definition अलग से नहीं दी हुई है, ठीक है, अभी हम बता दे रहे हैं। Rarer medium appears to be at depth smaller than its actual depth, appears to be at depth smaller than its actual depth, actual depth in the denser medium. सघन माध्यम में रखी हुई कोई वस्तु अगर विरल माध्यम से देखी जाती है, सघन माध्यम में रखी हुई कोई वस्तु अगर विरल माध्यम में रखी जाती है तो उसकी गहराई वास्तविक गहराई से कम प्रतीत होती है, वास्तविक गहराई से कम प्रतीत होती है। जरा समझिएगा लॉजिक क्या है, ठीक है, देखिए ध्यान से। लॉजिक ये है कि ये एक बर्तन है, या आप एक्सपेरिमेंट भी करेंगे। ये बर्तन है, मतलब बीकर है, ये बीकर जानते हो ना, कांच का एक बीकर है, और उसमें आपने क्या किया है, इसमें वाटर भर दिया यहाँ तक, ज़्यादा वाटर नहीं दिखाना, ज़्यादा यहाँ हम कम ही दिखाएंगे क्योंकि हमको बहुत सारे पॉइंट्स यहाँ शो करने हैं ना। अब एक्चुअली में पानी तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक भरा हुआ है, तो ये इसकी क्या हो गई आकर के रियल डेप्थ हो गई, ये वास्तविक गहराई इसकी है, ठीक है। अब यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ऑब्जेक्ट रखने का तरीका क्या है, प्रैक्टिकल करते हुए हम क्या करते हैं, एक कागज़ लेते हैं, उसमें हम एक ब्लैक जो है पॉइंट बना लेते हैं, ठीक है, और इस बर्तन के अंदर अगर कागज़ डाल दोगे तो कागज़ तो दिक्कत करेगा, तो हम क्या करें, इस बीकर को ही उस कागज़ के ऊपर रख देते हैं। अब आप कहेंगे इसमें तो ग्लास भी लगा हुआ है, अब चूंकि ग्लास इतना पतला है इसके अंदर, तो मान लेते हैं कि ये नेग्लिजिबल है, ये मान लिया जाता है, ठीक है। जनरली प्रैक्टिकल ये करने का तरीका ये है। अब यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ठीक है, और इसको देखना है आपको। तो अगर आप नॉर्मली देख रहे हो ऐसे, तब तो आप जानते हैं कि नॉर्मली जब लाइट जाती है तो सीधे बिना रिफ्लेक्शन के ऐसे चली जाती है, तो यहाँ से तो आपको रियल डेप्थ इसमें दिखाई पड़ेगी। इसका नाम दे दो ओ ए, ये रियल डेप्थ हो गई, ठीक है। लेकिन अगर इधर से कहीं से आप देख रहे हो तो क्या होगा, सावधान, यहां से लाइट ऐसे गिरी, ठीक है, जब यहां गिरेगी तो यहां पर खींचेंगे क्या, नॉर्मल, और ये हो गया एंगल ऑफ इंसिडेंस। अच्छा, जितना ये एंगल होगा उतना ही ये एंगल होगा, क्यों, अल्टरनेट एंगल है, एकांतर कोण है। अब देखो लाइट वाटर से एयर में जा रही है ना, तो नॉर्मल से दूर हट जाएगी, वो तो फिजिक्स का फंडा है, लाइट का फंडा है, तो ये नॉर्मल से दूर हट गई, ये एंगल कितना हो गया आर। यहां पर आप बैठे हुए हैं अपनी आंख लिए, ये आपकी आंख ठीक अच्छी बन रही है, दीदा है ये, दीदा। तो ये दीदा ने क्या किया, इस लाइट रे को पकड़ा, तो क्या ऐसे आप देखोगे टेढ़ा मेढ़ा, आपको क्या लगेगा, जब इसको पीछे बढ़ाओगे तो आपको लगेगा ये कहाँ से निकल रही है, आई से निकल रही है, ठीक है। तो आपकी ये वाली इमेज कहाँ दिखाई पड़ेगी, आई पे दिखाई पड़ेगी ना। तो ये जो गहराई है ना, ये एक्चुअली में गहराई नहीं है, लेकिन आपको यही अपीयर होगी ना, इसी को हम क्या कहते हैं, Apparent depth. अच्छा, ये एंगल are होगा तो ये एंगल कितना होगा, आर होगा। डायग्राम समझ में आ गया। तो आपका जो ए ओ है वो क्या है, रियल डेप्थ, आर डी लिख दें, और जो आपका ए आई है वो क्या है, Apparent depth. और ये जो पॉइंट ये है ना, पॉइंट बी, ये पॉइंट बी लगभग इसके नज़दीक है, ध्यान रखिए बहुत दूर नहीं है। अगर रिक्वायर्ड जरूरत पड़ेगी तो हम इसको यहाँ से नेग्लेक्ट करेंगे ए बी को। अब हमको रियल डेप्थ और Apparent depth में रिलेशन चाहिए। डायग्राम समझ में आ गया, मेन डायग्राम ही है आपको, सावधान समझ लीजिए, बाद में बात करिए। देखिए triangle A sorry O A B दिख रहा है, in triangle O A B sine I लगा दूं, साइन आई क्या होगा, perpendicular A B upon hypotenuse क्या हो जाएगा, ओ बी। अब देखिए B is very close to A, तो ओ बी को क्या ले सकते हैं हम, ओ ए। ए बी ऐसे लिखा रहेगा, अप्रोचिंग पॉइंट है, B is very close to A है, मतलब ये है ए बी लेकिन बी बहुत ए के नज़दीक है, तो इसको ए बी लिख दो और ओ बी को क्या लिख दोगे, ओ ए। अच्छा, ट्रायंगल आई ए बी देखो, इन ट्रायंगल कहाँ लिख रहे हैं, I A B, sine R कर दो, तो साइन आर क्या होगा, perpendicular A B upon hypotenuse क्या होगा, आई बी। आई बी को क्या लिखेंगे आप, आइए आ गए, नाश्ता पानी कराओगे क्या, आइए हो गया। अब देखिए स्नेल्स का लगाते हैं, पहले यहाँ तक नोट करिए, जगह बहुत कम है, जगह कम है। बताइए अपनी जानकारी के लिए आरडी लिखोगे लास्ट में, लेकिन पहले आप रियल डेप्थ और apparent depth लिखोगे, ठीक, नोट करिए यहाँ तक। अब देखिए जरा स्नेल्स लॉ लगाते हैं, बाय स्नेल्स लॉ क्या कहता है स्नेल्स लॉ, देखो सावधान, पहले समझ लीजिए बाद में लिखिएगा। Sine I upon sine R is equal to one and two. Light कहाँ से कहाँ जा रही है, लाइट वाटर से एयर में जा रही है, तो लिखा क्या जाएगा, डब्ल्यू म्यू ए। भाई जहाँ से जा रही पहले वो लिखते हैं ना। अब, अब आप कहेंगे वाटर के रेस्पेक्ट में, और किसके रेस्पेक्ट में हो रहा है, किसका रेस्पेक्ट नहीं हो रहा, उससे हमको मतलब नहीं है, जो लिखा जाता है वो हमने लिखा, ठीक है। अब साइन आई की वैल्यू क्या है, साइन आई की वैल्यू क्या है, A B upon O A. Sine R की वैल्यू क्या है, A B upon I A is equal to W mu A, ठीक है। अब ये हटाते हैं इसको, समझते जाइए, फिजिक्स टफ नहीं है, लेकिन अब थोड़ा सा समय देना पड़ेगा ना आपको। अब ज़रा थोड़ा मैथमेटिक्स लगाते हैं, वो लिखो बोले डब्ल्यू म्यू ए, ये A B A B cancel हो जाएगा, आई ए ऊपर जाएगा और ओ ए नीचे आएगा। डब्ल्यू म्यू ए होता है वाटर के रेस्पेक्ट में एयर का इंडेक्स होता है ए म्यू डब्ल्यू होता है ना, तो अपने आप कर दें ए म्यू डब्ल्यू, इसको one upon A mu W लिखेंगे, ये हो जाएगा आई ए अपान ओ ए। और जब ये अपनी पोजीशन पे आएगा तब क्या होगा, ए म्यू डब्ल्यू क्या हो जाएगा, ओ ए अपान आई ए, यानी कि A mu W is equal to, ये क्या है, real depth, real depth upon apparent depth. याद हो गया। अब देखो एक मिनट, यहाँ कंफ्यूजन होता है कि रियल डेप्थ ऊपर लिखें या Apparent depth लिखते हैं, तो उसके लिए क्या करेंगे, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बोल सुना होगा, और पिक्चरों में एक होता है लव्वी लंबी नाट वाला, वो नहीं, वो फ्लावर में, तो एक ले जाना पड़ेगा apparent depth, real depth, apparent depth, real depth, last में जो आ जाए वो लिख देना, ऐसा नहीं होता। सुनिए ध्यान से, ए म्यू डब्ल्यू की वैल्यू वन से बड़ी होती है, एयर के रेस्पेक्ट में किसी भी मीडियम का इंडेक्स वन से बड़ा होता है, तो वन से बड़ा होने का मतलब ये हुआ कि यहाँ न्यूमरेटर बड़ा होना चाहिए या डिनोमिनेटर। अब रियल डेप्थ ज़्यादा होगी या Apparent depth ज़्यादा होगी, तो इसका ऊपर क्या होना चाहिए, हो गया। अच्छा, अब अगर आपको यही लिख दीजिएगा, अगर ज़रूरत पड़े तो इसमें आगे इधर इसको इधर ले आओ, इसको उधर शिफ्ट कर लो, जो भी निकालना हो। समझ में आ गई बात, नहीं आएगी, नोट करिए। अब आगे बताया गया normal displacement, इसका मतलब क्या होता है, नॉर्मल का मतलब परपेंडिकुलर, displacement मतलब खिसकना। कौन खिसक रहा है यहाँ पर, नॉर्मल खिसक रहा है, कौन खिसक रहा है इसमें, इसमें ऑब्जेक्ट खिसक रहा है। तो नॉर्मली कितना खिसक गया ऊपर, वही निकालना है आपको। तो normal displacement का मतलब होता है जो ऑब्जेक्ट है वो रियली कहाँ पर है और एक्चुअली आपको दिख कहाँ पे रहा है, कितना डिस्प्लेस हुआ। तो यहाँ पर जो normal displacement है, नॉर्मल विस्थापन, अभिलंब विस्थापन, क्या, क्या लिखा है Hindi में, अभिलंब विस्थापन। एक्चुअली ये टॉपिक जो है ना, ये यहाँ पर होगा, देखिए यहाँ पर ये, ये है, क्या लिखा, अब आभासी विस्थापन, हाँ, आभासी विस्थापन कह सकते हो इसको, apparent shift भी कहते हैं, इसको apparent shift भी कहते हैं। क्या कहते हैं, apparent shift भी कहते हैं। Apparent shift मतलब एक्चुअली क्या यह शिफ्ट हुआ है, एक्चुअली हुआ है शिफ्ट, ये ऑब्जेक्ट एक्चुअली यहाँ पर आ गया है, वो आपको ऐसा नजर आ रहा है, वही निकालना है। देखिए आपको निकालना है ओ आई, जरा ध्यान समझिएगा, ए ओ में ए आई माइनस करने चलेगा, ए ओ माइनस ए आई। अच्छा अभी हम बता चुके हैं आपको ए म्यू डब्ल्यू की वैल्यू हमने क्या बताई है, रियल डेप्थ बोले तो ए ओ अपान ए आई, यही बताया है ना हमने, बाद में देखते हैं। देखो ध्यान से, आपको ये ओ आई निकालना है, ठीक, इधर आइए, आपको यहाँ एपरेटस देख करके ए ओ मालूम है कि ए आई मालूम है, जो मालूम है ए आई मालूम है आपको पहले से, है? तो ए ओ हमने ले लिया कॉमन, क्योंकि ये पहले से मालूम है ना, हम एक्सपेरिमेंट करें ना करें, हमने उस बीकर में कितना पानी ले रखा है उसकी गहराई हमको मालूम है, दिख रही है। अच्छा, यहाँ क्या बचेगा, one minus A I upon A O. तो ये आपका हो गया, इसको एक्स मान लीजिए या आप स्मॉल डी मान लीजिए, ये हो गया आपका apparent shift, इसको कह सकते हैं apparent shift या normal displacement, ठीक है। और ए, ए ओ क्या है, इसमें normal displacement लिखा है ना, हाँ ठीक है, दोनों चीज़ें हो सकती हैं। नॉर्म और ए ओ क्या है, ए ओ एच है, और वन माइनस ये क्या है, one upon A N W, यही है ना। तो ये इस प्रकार से इसकी वैल्यू हम निकाल सकते हैं। समझ में आई बात नहीं आई है, नोट करें आप। इसको दूसरी तरीके से समझिएगा, एक मिनट, इसको एक और तरीके से समझिएगा। अगर मैं इस ब्रैकेट को खोल देता हूं तो H minus H upon A N W है, ठीक है। रियल डेप्थ कितनी थी, कितना खिसका, इतना खिसका, नहीं समझे। अब देख, जरा देखिए, ये, ये नोट करिए पहले, इसमें कुछ और लिखवाना है हमको। अब जरा देखिए ध्यान से, कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, आपने उस पर क्या किया, एक ग्लास स्लैब रख दी। क्या रख दिया, एक ग्लास स्लैब रख दिया। क्या बताएं, उधर से स्लैब जो है गड़बड़े बनती है। अरे ठीक है, ये ग्लास स्लैब रख दिया अभी, ठीक। और इसका इंडेक्स क्या मान लिया आपने, एन वन, और इसकी चौड़ाई क्या मान लिया आपने, डी वन, ठीक है। और यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट था, आप उसको यहाँ से कहीं से देख रहे थे, आप यहाँ कहीं भी बैठे हो उससे हमसे मतलब नहीं है। ये हम उसके मस्कारा लगा देते हैं, नहीं कहाँ लगाते हैं, आंखों में लगाते हैं जिसमें वो बेनिया ऐसे खड़ी हो जाती है, कहाँ लगाते हैं उसको, नहीं हम लोग, तुम लोग जानते होगे क्या लगाते हैं, नहीं आंखों में ऐसे बिन्नियों में लगाते हैं ऐसे खड़ा, क्या होते थे तुम्हें मालूम है, हमें नहीं मालूम है। मालूम कर लो आगे काम देगी, लेकिन अभी फिलहाल ना मालूम करो। <laughs> आगे कहेंगे उधर से आओगे मस्करा लेते हैं ना, पता <laughs> एपी सर को पूछ रहे हैं आप, एक बार बताए थे। खैर समझ आ गई बात। अब देखो ध्यान से, मतलब देखो आपकी ये हाइट से हमको मतलब नहीं है, हम मानेंगे कि आप यहाँ पर हैं, ये देख रहे हैं आप, ठीक। अच्छा ये जो ऑब्जेक्ट है ये थोड़ा ऊपर खिसकेगा, इंडेक्स की ये रिफ्लेक्शन की वजह से खिसकेगा ना, खिसकेगा ना, खिस, अच्छा ये कह रहे हैं नॉर्मली देख रहे हैं वो खिसकेगा, अरे इधर से कहीं देख लेंगे हम बगल से, ठीक है, वो केवल समझाने के लिए समझाया जा रहा है। इसके ऊपर हमने क्या किया, एक और स्लैब रख दी, मान लिया ये किसी और मटेरियल की बनी हुई थी, ये क्राउन ग्लास की थी, ये फ्लिंट की बनी हुई है, इसका इंडेक्स कितना है एन टू, इसकी थिकनेस कितनी है डी टू। ये देखो पहले इसने कुछ खिसकाया, ये और ऊपर खिसका देगा, हमने ऊपर यहाँ पर पानी भर दिया, बोले अच्छा बह नहीं जाएगा पानी, अगल बगल प्लास्टिक लगा दिया जिससे कि बहे ना पानी। ये एन थ्री, इसका इंडेक्स कितना है डी थ्री, ये और खिसकाएगा, ठीक है। तो कह रहे हैं अगर मान लिया बहुत सारे मीडियम हैं, if there is a so many mediums, तो ये ऑब्जेक्ट की इमेज यहाँ कहीं दिखाई पड़ेगी आकर के, ये इतना शिफ्ट हो जाएगा। तो कितना शिफ्ट होगा इसके बारे में बात कर रहे हैं, मतलब डी एपरेंट कितना होगा, डी एपरेंट,
नॉर्मली देखेंगे तब भी
अरे ठीक इधर से देख लो, हाँ कहीं और से देख रहे हैं, हाँ कहीं भी देखिए कितना शिफ्ट हुआ है।
हाँ।
एक में कितना शिफ्ट हुआ था, जब हमने एक मीडियम लिया था और एच गहराई थी तो ऊपर कितना इमेज शिफ्ट हुआ था, ऑब्जेक्ट कितना शिफ्ट हुआ था,
H upon A mu.
H upon N, N of water, है ना। तो इसकी मोटाई कितनी है डी वन, तो ये कितना खिसकाएगा, D one upon N one खिसकाएगा, और दूसरा कितना खिसकाएगा, D two upon N two खिसकाएगा, ये कितना खिसकाएगा, D three upon N three खिसकाएगा। तो ये टोटल शिफ्टिंग आपकी हो जाएगा, ठीक है। इसको एपेरेंट, apparent shift है ये, समझ बात नहीं आई है। इस पर न्यूमेरिकल बहुत आता है कि कोई ये तीन स्लैब है, इनकी ये इंडेक्स है, इनकी ये मोटाई है, एक ऑब्जेक्ट यहाँ रखा हुआ है, तो कितना इसका जो ऑब्जेक्ट होगा वो apparent shift होगा। तो ये इसका कंसेप्ट है, नोट करिए। देखिए।